नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आपके सामने फिर से उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर, एक नई जानकारी लेकर, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा ही है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट के साथ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर ही दीजिए। क्या पता एंड तक वीडियो देखते देखते आप लाइक करना भूल जाएँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरे रोजेस प्लांट्स रखे हैं। तो एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी इस वीडियो में, मैं जो आपको बता रही हूँ उसके अलावा भी मैं अभी आपको एक चीज़ बता रही हूँ कि कभी भी रोजेस को इस तरीके से न रखें बिल्कुल एक दूसरे के पास, क्योंकि रोज़ अपने आप में एक इंडिविजुअल प्लांट है, यानी कि वो इंडिविजुअल रहना पसंद करता है, तो उसको बिल्कुल भी किसी अदर प्लांट या किसी एक रोज़ से दूसरे रोज़ के पास में न रखें, वरना ये जो आप मेरे ग्रो मेरे रोजेस की ग्रोथ देख रहे हैं ऐसे ही आपके भी रोजेस हो जाएँगे। मैंने एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, मेरे पास एक रोज़ और है, उसको मैंने अलग रखा है, वो भी मैं आपको शायद अगर इस वीडियो में नहीं दिखा पाई तो फिर किसी दिन किसी दूसरे वीडियो में ज़रूर दिखाऊँगी। उसकी ग्रोथ और इनकी ग्रोथ में मुझे काफ़ी डिफरेंस देखने को मिला है, क्योंकि वो बिल्कुल दूसरे प्लांट्स से अलग रखा हुआ है, उसके आसपास कोई प्लांट नहीं है। तो वीडियो के वीडियो की शुरुआत हम यहीं से करेंगे कि नीम ऑयल का स्प्रे हम परफेक्ट कौन सा तरीका होता है करने का, जिससे आपकी जो स्प्रे बॉटल होती है वो भी ख़राब ना हो और आपके प्लांट्स भी ख़राब ना हो। तो देखिए पाँच लीटर की ये मेरी बॉटल है, यहाँ तक मैंने पाँच लीटर जहाँ तक आता है पानी भर लिया है और नीम ऑयल की बॉटल भी यहीं रखी है। तो अब इसमें हम परफेक्ट मेजरमेंट लेकर के इस पाँच लीटर की बॉटल में डालेंगे। तो सभी नीम ऑयल के जो ये बॉटल्स आती हैं उन पर जो इंस्ट्रक्शन होते हैं वो क्लियरली लिखे रहते हैं और कितने पानी में कितना मिक्स करना है वो भी सब लिखा रहता है। तो मैं क्वांटिटी आपको नहीं बताऊँगी। इस ये वाला जो नीम ऑयल है बस इसके बारे में ये बताऊँगी कि ये बायो ऑर्गेनिक है, यानी कि बायो पेस्टिसाइड है। देखिए इस पर लिखा है। मैं इसका नाम छुपाने की कोशिश कर रही हूँ, मैं इसका कोई ऐड नहीं कर रही हूँ, मैं, मैं इस वीडियो में बता रही हूँ, मैं इसका ऐड नहीं कर रही हूँ। इससे पहले मेरे पास कोई दूसरा नीम ऑयल था और ये ख़त्म हो जाएगा तो मैं कोई और दूसरा नीम ऑयल ले आऊँगी। तो बस दो चीज़, दो इंग्रेडिएंट आपके पास होने चाहिए। एक तो नीम ऑयल, अगर आप ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड बनाना चाहते हैं, आप घर पर भी नीम ऑयल बना सकते हैं। तो मैंने तो आज तक नहीं बनाया है क्योंकि मेरे पास इतना समय भी नहीं है। और एक हैंड वॉश या लिक्विड सोप जो होता है वो आप ले सकते हैं, कोई सा भी सॉफ्ट लिक्विड ही आपको लेना है। तो ये देखिए इसकी जो क्वांटिटी है वो है पाँच एम एल, पाँच लीटर में पाँच एम एल आपको ये डालना है। तो बस ये इतना ही डालना है क्योंकि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आई थिंक, वरना ये कम से कम दस एम एल, पिछली बार जो मेरे पास बॉटल थी नीम ऑयल की वो तो मुझे दस एम एल डालना पड़ता था पाँच एम पाँच लीटर पानी में।
और ये देखिए, कुछ अंदाजे से मैं डाल रही हूँ एक बार और ये एक बार और, यानी कि पूरा एक चम्मच मैंने इसमें हैंड वॉश डाला है। आप जो बर्तन धोने का लिक्विड सोप होता है, आप वो भी डाल सकते हैं। और बस इसको मिक्स कर देंगे हम अच्छे से। देखिए लिक्विड सोप डालने का तो ये मकसद रहता है, एक तो आपकी बॉटल इससे क्लीन रहेगी, क्योंकि मेरी बॉटल में भी मेरी दो तीन बॉटल ख़राब हो चुकी है इसी की वजह से, क्योंकि ज़्यादा अंदर तक हाथ डाल के हम बॉटल को साफ़ नहीं कर पाते हैं। और हैंड वॉश जो होता है वो एक लिक्विड सोप है तो सोप तो एक तरीके से साफ़ कर ही देता है चीज़ों को अंदर से तो वो भी ठीक रहता है। और दूसरा, कीड़े भी थोड़े साफ़ हो जाते हैं, पत्तों से गंदगी साफ़ हो जाती है स्प्रे करने से। तो बस मेरा तो यही तरीका है पौधों पर स्प्रे करने का, ऑर्गेनिक। और केमिकली भी मैं आपको फिर कभी वीडियो शेयर करूँगी इसके साथ ही। तो अब हम अच्छे से कीड़ों पर स्प्रे कर देंगे। तो कीड़े अधिकतर अभी लगते हैं मिली बग्स, ब्लैक एफिड्स, और ब्लैक एफिड्स के बाद फिर वाइट येलो एफिड्स भी लगने लगेंगे, क्योंकि फरवरी में जब हमारे यहाँ सरसों बहुत होती है, जब वो कटती है तो उसके जो मच्छर होते हैं उनको हम येलो एफिड्स बोलते हैं, और वो बहुत ज़्यादा फैलते हैं हमारे यहाँ पर मंदसौर में। तो उनके लिए भी ये नीम ऑयल काफ़ी कारगर है। तो अभी कलांचो वगैरह में ये लगे हुए हैं ज़्यादा, तो फ़ायदेमंद होगा कलांचो के लिए। ब्लैक एफिड्स अभी ज़्यादा लगे हैं और सभी प्लांट्स पर मैं स्प्रे करूँगी, इसलिए मैंने ज़्यादा बनाया है। तो I hope आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन ऑल पर प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।